प्रतिरोध का हर आंदोलन चलाने की इस देश में सबको छूट है। लेकिन दोस्तों याद रखो, जिस तरह मैं समझता हूं सरकार बंदूक की गोली पर लोगों की भावनाओं को नहीं बदल सकती, उसी तरह से देश के नौजवानों याद रखो, कोई भी सरकार जो बंदूक की गोली के सामने झुक जाएगी वो सरकार अपने कर्तव्य का निर्वाह नहीं कर सकती।
आज हम बात करेंगे उस इंसान की जिससे किसी टाइम पर अच्छे से अच्छा पॉलिटिशियन और नेता डरता था। indira gandhi डरा करती थी, मुरारजी देसाई डरा करते थे, चौधरी चरण सिंह डरा करते थे और यहाँ तक कि Rajiv Gadhi भी डरा करते थे। उनको ये डर था कि ये आदमी किसी दिन प्रधानमंत्री ना बन जाए, लेकिन एक दिन वो बना और देश का प्रधानमंत्री ही बना। मैं बात कर रहा हूँ देश के प्रधानमंत्री रहे chandrashekhar की। बलिया में पैदा हुए और इलाहाबाद पर अपनी एजुकेशन कंप्लीट करके अपनी ज़िंदगी में खूब पार्टियां बदली और बनाई भी। शुरुआत हुई 1951 से सोशलिस्ट पार्टी से, फिर वो लोहिया जी के दल में चले गए। chandrashekhar और लोहिया जी का एक बार झगड़ा भी हुआ था। पहला झगड़ा तब हुआ था जब chandrashekhar इलाहाबाद पहुंचे, तब समाजवादी पार्टी के संत समाजवादी नेता आचार्य नरेंद्र देव को आमंत्रित करने के लिए। बलिया के छात्रों की एक सभा थी, लेकिन आचार्य जी की तबीयत ठीक नहीं थी और डॉक्टर लोहिया जी भी वहीं थे। तो आचार्य जी ने ये कहा कि तुम मेरी जगह चले जाओ लोहिया। लोहिया जी ने कहा मैं चल लेता, लेकिन मुझे अपनी पार्टी की बैठक के लिए कोलकाता जाना है, मैं कैसे जा सकता हूँ। chandrashekhar ने तुरंत ही इस बात का जवाब दिया और इस चीज़ का समाधान निकाला और बोला आप हमारे साथ चलिए और मैं आपको जीप से बक्सर छोड़ दूंगा और वहाँ से कोलकाता के लिए आपको ट्रेन मिल जाएगी और वहीं से आप कोलकाता निकल जाना। लोहिया जी तुरंत मान गए और उनके साथ चल दिए। लेकिन जैसे ही वो बलिया के रेलवे स्टेशन पर पहुँचे, वैसे ही लोहिया जी ने ये चीज़ पूछी कि मेरी जीप कहाँ पर है जिससे आप मुझे बक्सर छोड़ेंगे। फिर chandrashekhar बोले आपको तो लेकिन शाम में जाना है ना, तो शाम में आपको जीप यहीं पे खड़ी मिलेगी और आप टेंशन मत लीजिए, आप जीप में ही जाएंगे। डॉक्टर साहब बड़बड़ाने लग गए, वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गए और वो बड़बड़ाते रहे दिन तक। chandrashekhar को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई और chandrashekhar ने साफ सीधे शब्दों में लोहिया जी से ये बात बोल दी कि लोहिया जी वहाँ खड़ी है आपकी जीप, आप चले जाइए, कृपा करके ऐसी बेइज्जती ना करिए। लोहिया सन्न रह गए। शायद ऐसा पहली बार था कि किसी युवा नेता ने ऐसे किसी बड़े नेता को बोल दिया हो।
दूसरा किस्सा उनका indira gandhi के साथ घटा था, जब chandrashekhar उस वक्त की प्रधानमंत्री indira gandhi के खास थे। वो उनकी पार्टी के युवा नेता थे और उस वक्त indira gandhi को युवा नेता की सख्त ज़रूरत थी। ऐसे में एक दिन एक बैठक में indira gandhi जी ने एक सवाल ही पूछ लिया chandrashekhar से कि chandrashekhar, क्या तुम कांग्रेस को समाजवादी मानते हो? chandrashekhar ने तुरंत इस बात का जवाब देते हुए बोला कि हाँ, आधा मानता हूँ और आधा नहीं, और जो आधा मैं नहीं मानता वो मनवाना चाहता हूँ। indira gandhi ने पूछा, इसका मतलब? chandrashekhar ने बेबाक तरीके से एक बात बोल दी कि कांग्रेस एक बुढ़े बरगद की तरह हो गई है, अगर मैं इसको समाजवादी रुख की तरफ नहीं मोड़ पाया तो पार्टी को तोड़ दूंगा। indira gandhi सन्न रह गई और इस बात का कोई जवाब नहीं दे पाई। वो देश की प्रधानमंत्री थी और फिर भी chandrashekhar ने इतना कुछ कह दिया। लेकिन उस वक्त indira gandhi की भी मजबूरी थी चुप रहना, क्योंकि उस वक्त indira gandhi को ज़रूरत थी इन जैसे युवा नेता की। उनको युवा तुर्कों की ज़रूरत थी अपनी पार्टी में, क्योंकि इस वक्त indira gandhi चुनाव लड़ रही थी 1971 के दौरान। पर जब indira gandhi ने समाजवाद का नारा ज़ोरों शोरों से लगाया और गरीबी हटाओ का नारा लगाकर सत्ता पर लौटी, तो उसके बाद युवा नेताओं की अहमियत जैसे मानो ख़त्म ही हो गई। chandrashekhar वो एक अकेले नेता थे जो इमरजेंसी के दौरान विपक्षी नेताओं के साथ गिरफ्तार हो गए थे। chandrashekhar को पटियाला की जेल में डाल दिया गया और उन्होंने पटियाला की जेल में सिर्फ और सिर्फ एक काम किया, बंजर पड़े मैदान को बगीचे में बदल दिया। लेकिन अभी भी उनका जीवन बंजर ही पड़ा था। वो उस मैदान की तरह हरा भरा खिला हुआ उस एक बगीचे की तरह नहीं था। अभी उस बात को तेरह साल थे जब chandrashekhar की किस्मत खुलनी थी। 1977 में चुनाव हुए, विपक्षी पार्टियों ने गठबंधन करके जनता पार्टी बनाई। प्रधानमंत्री के लिए तीन दावेदार सामने आए, जो थे चौधरी चरण सिंह, मुरारजी देसाई और बाबू जगजीवन राम। chandrashekhar को जनता पार्टी का अध्यक्ष बनाया गया। वो मुरारजी देसाई के खिलाफ थे, लेकिन जेपी जी के कहने पर ही वो मान गए। लेकिन बात उन्होंने जेपी की भी नहीं मानी, और वो बात थी मुरारजी देसाई के कैबिनेट में मंत्री का पद स्वीकार करने की। दो से ढाई बरस में आपसी कुछ रंजिश और आपसी कुछ झगड़ों की वजह से ये पार्टी टूट गई। बाबू जगजीवन राम ने जनता पार्टी पर नेतृत्व की दावेदारी ठोक दी। कहा गया कि उनको जयप्रकाश नारायण का आशीर्वाद हासिल है। chandrashekhar बाबू के राजनीतिक विरोधी थे, उनके राजनीतिक तौर तरीकों से इत्तेफाक बिल्कुल भी नहीं रखते थे।
लेकिन जब chandrashekhar को पता चला कि जेपी ने भी बाबू को आशीर्वाद दिया है तो उन्हें ना चाहते हुए भी बाबू के साथ होना पड़ा। लेकिन यहाँ पर साफ बात यह थी कि जिस चिट्ठी के सहारे उन्हें मनवाया गया था वो चिट्ठी जयप्रकाश नारायण को ऐसे वक्त में साइन कराई गई थी जब उनकी हालत ठीक नहीं थी। बाद में जब उनको ये बात पता लगी कि झूठे खत और दस्तखत से chandrashekhar को फंसाया गया तो वे फूट फूट कर रोने लगे। उन्होंने बस ये ही बात बोली और कही कि मैं तो ये चाहता था कि chandrashekhar 77 में ही प्रधानमंत्री बन जाते। 11 नवंबर 1990 में chandrashekhar का सपना पूरा हुआ और ऐसे बेबाक नेता जब प्रधानमंत्री बने तो उन्होंने ये बता दिया कि वो कांग्रेस और Rajiv Gadhi के हिसाब से चलने वाले कोई नेता नहीं थे, वो किसी की कठपुतली नहीं है। एक और बात आपको यहाँ पर बता दें कि chandrashekhar मुलायम सिंह यादव के भी गुरु थे। chandrashekhar जैसे नेता हम सब के लिए एक इंस्पिरेशन है, उन जैसा नेता शायद ही कोई होगा अब तक। बेबाकी से सबके सामने कुछ भी बोल देना और जो वो सोचते थे, जो वो सही सोचते थे, वो अपने थॉट्स और अपने व्यूज़ सबके सामने रखना बहुत बड़ी बात है। हम सबको chandrashekhar जी से कुछ सीखना चाहिए। आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।